कभी कभी एक फिल्म का टाइटल अजीब होता है जिसे समझने में बड़ी परेशानी होती है, लेकिन फिल्म देखने के दौरान उसके टाइटल का असली मतलब रिवील होता है तो फील होता है कि चलो आज हमने कुछ नई चीज सीखी। आज जिस फिल्म पर हम चर्चा करने वाले हैं उसके नाम का अर्थ भी फिल्म देखने के बाद ही मुझे पता चला, लेकिन मैं उसका अर्थ आपको पहले ही बता दूंगा। फिल्म का नाम है ओहाम। Bollywood फिल्म इंडस्ट्री में बनी फिल्में इन दिनों घाटे का सौदा साबित हो रही हैं। ऐसे में रीजनल लैंग्वेज की फिल्में अपने अच्छे कंटेंट के कारण लोगों को ज्यादा भा रही हैं। लेकिन आज जिस फिल्म की हम चर्चा करने वाले हैं वो Bollywood की फिल्म होकर भी Bollywood की नहीं है। एक्चुअली हम Bollywood का नाम सुनते ही ये सोचने लगते हैं कि ये फिल्म मुंबई के टेक्नीशियंस द्वारा, एक्टर्स द्वारा बनाई गई होगी, लेकिन एक्चुअली ऐसा है नहीं। अगर Hindi फिल्म किसी और राज्य या शहर में वहां के लोगों के साथ बनाई जा रही है, वो भी Hindi लैंग्वेज में ना कि रीजनल लैंग्वेज में, तो वो भी Bollywood फिल्म ही कहलाएगी। औहाम फिल्म दिल्ली में बनाई गई है यहीं के टेक्नीशियंस, एक्टर्स, डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स के साथ। हालांकि यहाँ फिल्में बनाना कोई नई बात नहीं है, लेकिन जिस लेवल की फिल्में यहाँ बनती हैं वो चर्चा करने लायक भी नहीं रहती। ऐसे में आज हम औहाम फिल्म पर चर्चा कर रहे हैं तो मतलब कुछ बेहतर करने की कोशिश की है दिल्ली के फिल्म मेकर्स ने। औहाम का अर्थ होता है भ्रम या इल्यूजन। मैं ये नहीं कहूंगा कि ये मास्टरपीस है या इवन कमाल की फिल्म है, लेकिन अपने क्षेत्र की आम फिल्मों से अलग अगर किसी फिल्म को थोड़ा बेहतर बनाने की पहल भर भी हुई हो तो फिल्म को रिव्यू करके उसे सपोर्ट किया जाना चाहिए, जिस प्रकार से हमने पहले भी मैथिली, भोजपुरी या अन्य भाषाओं की फिल्मों को किया है। तो यहाँ फिल्म में तीन मुख्य पात्र हैं, शिवा, चेतन और एक इंस्पेक्टर। फिल्म की शुरुआत होती है शिवा की वाइफ के गायब होने से और इन्वेस्टिगेशन की कमान संभालते हैं इंस्पेक्टर यशवंत गौड़, जिसे निभाया है Varun Suri ने। शिवा की वाइफ के इन्वेस्टिगेशन के दौरान बहुत से लोगों पर शक जाता है और कुछ छोटे बड़े ट्विस्ट एंड टर्न्स के बाद इस किडनैपिंग की सारी गुत्थी सुलझती है। फिल्म का स्क्रीन प्ले मिला-जुला कहा जा सकता है। कुछ मौकों पर स्क्रीन प्ले इस प्रकार से लिखा गया है कि सीन में असली कल्प्रिट आपकी नजरों से बचा रहता है, तो कुछ जगह खराब स्क्रीन प्ले मायूस भी करता है। एक थाने के सीन में शिवा की बेटी थानेदार के सामने शिवा के कान में कुछ कहती है, जिस पर थानेदार कहता है बच्ची ने क्या कहा तुमसे। फिर शिवा कहता है पानी मांग रही है, और फिर थानेदार हवलदार को बच्ची को पानी पिलाने के लिए कहता है। पहली बात तो इस सीन की जरूरत थी नहीं, और अगर थी भी तो इसमें थानेदार द्वारा यह पूछा जाना कि बच्ची ने क्या कहा तुमसे बहुत ऑड लगता है, और थ्रिल सीन में बेवजह का टाइम टेकिंग सीन फील होता है, जिससे थ्रिल की जो एक चेन बननी शुरू होती है वो ब्रेक होने लगती है। इसको ऐसे भी दिखाया जा सकता था कि जब बच्ची ने पिता के कान में कुछ कहा तो दिखाते कि थानेदार ने सुन लिया और हवलदार को पानी लेने भेज देते। कान को सीधा पकड़ा जा सकता था, फिर उसे घुमाकर पकड़ने की फिल्म में क्या जरूरत थी। इसी प्रकार से एक और सीन है जब कांस्टेबल जीप में बैठे इंस्पेक्टर के पास आकर कुछ बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देता है। ये इन्वेस्टिगेशन वाला थ्रिलर सीन था जिसमें एक तेजी सी थी। ऐसे में कांस्टेबल आकर इंस्पेक्टर को कहता है सर, और इंस्पेक्टर पहले अपना चश्मा निकालता है और फिर कहता है हाँ। ये एक तरह का लेजी एटीट्यूड था और थ्रिल सीन के बीच में खटकता है, जबकि कांस्टेबल के सर बोलते ही बिना चश्मा उतारे इंस्पेक्टर कहता बोलो तो ज्यादा इफेक्टिव लगता, और अगर इंस्पेक्टर को थोड़ा एटीट्यूड वाला दिखाना भी था तो हवलदार की तरफ देखकर सिर्फ अपनी भौहें उठाकर भी जवाब दे सका। बहुत छोटी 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 चीजें हैं ये हैं ये बट सीन की इंपॉर्टेंस को घटाया बढ़ा सकती हैं। एक्टिंग की बात करें तो शिवा के किरदार में हृदय सिंह का काम अच्छा है। उनके पास एक्टिंग के अनेक फ्लेवर थे दिखाने के लिए, जिसे उन्होंने अच्छा दिखाया भी है। दिल्ली का एक कलाकार जो अभी तक किसी बड़े डायरेक्टर के अंडर में काम नहीं कर पाया, उसका इस तरह का परफॉर्मेंस तारीफ योग्य है। इंस्पेक्टर के रोल में Varun Suri कुछ जगह अपनी छाप छोड़ते हैं, हालांकि उनसे और बेहतर करवाने की गुंजाइश रह जाती है। उनमें टैलेंट दिखता है और अगर वो और बेहतर डायरेक्शन में काम करेंगे तो उनसे काफी कुछ निकलवाया जा सकेगा। दिव्या मलिक थोड़ी सी ओवर एक्टिंग की शिकार फील होती है। उन्हें नाना पाटेकर का डायलॉग याद रखने की जरूरत है, कंट्रोल दिव्या कंट्रोल, मतलब फ्लो फ्लो में वो थोड़ा सा ओवर हो जाती है, स्पेशली ड्रामेटिक सीन में। उसके बावजूद मैं कहूंगा कि उनके अंदर टैलेंट है जिसे निखारने की जरूरत है। देखिए, इस रिव्यू को आम महंगी Bollywood फिल्मों के नजरिए से नहीं देखा जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ बजट कम है, एक्टर नए हैं, क्रू नया है, मुंबईया Bollywood टेक्नीशियंस नहीं है, बट दिल्ली में जिस लेवल की फिल्में बनती हैं उसके कंपैरिजन में ये फिल्म एक टर्निंग पॉइंट साबित होगी। मे बी इस तरह की फिल्मों को सपोर्ट मिले तो आगे चलकर यही लोग Bollywood के टक्कर की फिल्म बना सके। हालांकि कई Bollywood फिल्मों से तो बेहतर एक्सपीरियंस ये फिल्म दे ही देती है। साउंड डिजाइन में खामियां हैं। कुछ जगह जो ओरिजिनल साउंड कैप्चर में जो बाहर की आवाजें आती हैं, जैसे गाड़ियों का साउंड, रूम साउंड, चिड़िया की आवाज, ये ज्यादा सुनाई देती है, जिसके कारण ध्यान असल सीन से भटक जाता है। इसे बैलेंस रखने की जरूरत है, जैसे कि उस सीन में जब शिवा अपनी पत्नी को ढूंढने के लिए अपनी पड़ोसन से पूछताछ करता है। फिल्म का म्यूजिक भी औसत है और बीजीएम ठीक है, बट अगेन कई मौकों पर लाउड होने लगता है। कैमरा वर्क अच्छा है, जैसे कि एक सीन में जहां पुलिस वाला चेतन के बिजनेस पार्टनर से इन्वेस्टिगेशन करने आता है, वहां एक ही फ्रेम में प्रेजेंट और पास्ट की दो घटनाओं को दिखाना अच्छा क्रिएटिव वर्क फील होता है। डायरेक्शन किया है अंकित हंस ने, जो बार्ड ऑफ ब्लड्स और गिन्नी वेड्स सनी जैसी फिल्मों में एक्टर के तौर पर काम कर चुके हैं। डेब्यू डायरेक्शन और सीमित संसाधनों के नजरिए से उनका काम ठीक है, बट सुधार की गुंजाइश यहां भी रह जाती है। कहानी थोड़ी सी प्रेडिक्टेबल रहती है, बाकी सस्पेंस थ्रिलर फिल्म के फैंस को ये फिल्म भा सकती है। मेरी तरफ से two and half stars. Have a nice day.